नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और drishti ias की इस नई वीडियो में स्वागत है आपका। जहां कभी गुलामी के काले बादल छाए थे, उस धरती पर अब आजादी के नायकों की गूंज सुनाई देगी। दरअसल हाल ही में एक घोषणा की गई और इस घोषणा के तहत अंडमान और निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर के नाम को परिवर्तित कर दिया गया है। अब इसका यह नाम जो कि औपनिवेशिक दासता का प्रतीक बन के था, अब इसको परिवर्तित कर दिया गया है और अब इसका नाम होगा Sri Vijaya Puram. दरअसल स्वतंत्रता संग्राम में जो आजादी के अमर नायक थे, अब उनके प्रतीक के रूप में इस नाम को स्वीकार कर लिया गया है। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हम समझेंगे कि वास्तव में जो पोर्ट ब्लेयर है उसके नाम के पीछे का इतिहास क्या है। पोर्ट ब्लेयर के इस नाम की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को समझने के साथ-साथ हम समझेंगे कि आखिर उसका ये नाम क्यों पड़ा था और इस नाम को परिवर्तन करने की आवश्यकता क्यों महसूस की गई। तो आज के इस वीडियो में इस पूरे संदर्भ को हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि आज किस खबर में, किस खबर के आलोक में इस संदर्भ को हम देख रहे हैं। तो बात करेंगे खबर ये चर्चा में क्यों है। तो पोर्ट ब्लेयर इसको रीनेम कर दिया गया है एज Sri Vijaya Puram. अब इसका नाम विजयपुरम के रूप में जाना जाएगा। How the city got its name, ये भी हम जानेंगे कि कैसे पोर्ट ब्लेयर नाम इसको मिला था, इस शहर को नाम मिला था। And its connection with imperial Cholas, अब जो साम्राज्यवादी चोल साम्राज्य था उससे इसका क्या संबंध है, इस बात को भी समझने की हम कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले आप देख लें इसकी अवस्थिति क्या है। तो भारत के आप देखेंगे दक्षिणी पूर्वी हिस्से में इसकी स्थिति है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की यहाँ पर स्थिति है और इसी की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है जो कि यहाँ पर स्थित है, दक्षिणी अंडमान में इसकी अवस्थिति है। अब इसका नाम ही पोर्ट ब्लेयर से बदल के Sri Vijaya Puram कर दिया गया है, तो इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। चर्चा के बिंदुओं की बात कर ले तो खबर के बाद चर्चा में क्यों है इसको जानने के साथ पोर्ट ब्लेयर की औपनिवेशिक पृष्ठभूमि के बारे में हम थोड़ी सी बातचीत करेंगे। फिर क्या है चोल साम्राज्य से इसका कनेक्शन, उसको भी देखेंगे। नाम परिवर्तन की प्रक्रिया क्या होती है, एक नजर उस पर भी डालेंगे। अंत में अभ्यास प्रश्न की तरफ चलेंगे। ये जिम्मेदारी हम आप पर छोड़ेंगे कि इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में करके बताएं। साथ ही सामान्य अध्ययन के प्रश्न पत्र एक और दो दोनों से जोड़ के इस खंड को आप देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। साथ ही इस कार्यक्रम की पीडीएफ पाने के लिए आप हमको टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब देखिए, बात अगर अंडमान निकोबार द्वीप समूह की करें तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की ये राजधानी थी पोर्ट ब्लेयर। इसकी अवस्थिति की बात करें तो ग्यारह दशमलव छह दो डिग्री उत्तरी अक्षांश और बानवे दशमलव सात दो डिग्री पूर्वी देशांतर पर इसकी अवस्थिति है। अमूमन ये अपने प्राकृतिक सौंदर्य के लिए जाना जाता है। यहाँ पर कोरल रीफ पाई जाती है, वन्यजीवों की एक अच्छी खासी यहाँ पर तादाद है। साथ ही साथ पर्यटन और सामरिक महत्व तो इसका है ही, साथ ही साथ स्वतंत्रता संग्राम से भी इसकी कैसे कनेक्टिविटी है, इस पूरे के पूरे मसले को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं चर्चा। चर्चा को सबसे पहले हम देखते हैं कि जो पोर्ट ब्लेयर है उसकी औपनिवेशिक पृष्ठभूमि क्या है, इसका ये नाम कैसे पड़ा था।
तो देखिए, जहां तक पोर्ट ब्लेयर का के नाम का सवाल उठता है तो लेफ्टिनेंट Archibald Blair नाम के एक ब्रिटिश नौसैनिक अधिकारी थे जो कि यहाँ पर एक सर्वेक्षण दल का हिस्सा बनकर आए थे। एक सर्वेक्षण दल इन्हीं के नेतृत्व में आया था। आप जानते हैं कि बंगाल प्रेसिडेंसी हुआ करती थी, तब कलकत्ता से एक दल चला ये देखने के लिए कि हम इन आसपास के जो द्वीप हैं उन द्वीपों पर कैसे एक अच्छा नियंत्रण रख सकते हैं। तो उसके लिए कोई खास जगह हमारे लिए ऐसी होनी चाहिए जहां पर उस जगह का सामरिक उपयोग हम कर सकें। आज भी इसके सामरिक महत्व को आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भारतीय अगर बात करें तो नौसेना हो, थल सेना हो या वायुसेना हो, तीनों का यहाँ पर आपको बेस मिलता है। तो ये इस महत्व को उस समय भी समझा गया था। तो 18वीं शताब्दी के आरंभ में ब्रिटिश नौसैनिक अधिकारी जिनका नाम था लेफ्टिनेंट Archibald Blair, ये चले और यहाँ पर पहुंचते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह का जो प्रवेश बिंदु है पोर्ट ब्लेयर। पोर्ट ब्लेयर को अंडमान निकोबार द्वीप समूह के प्रवेश बिंदु के रूप में भी जाना जाता है, हालांकि ये दक्षिणी अंडमान में स्थित है। तो ये यहाँ पर पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद देखते हैं अमूमन ये उस समय किस रूप में जाना जाता था। तो ये एक गांव था। इस गांव में मूल रूप से जो है यहाँ की अर्थव्यवस्था थी वो मछली पकड़ने पर आधारित थी। तो यहाँ पहुंचते हैं दिसंबर 1778 में। ये दो नौसैनिक अपने जो जहाज थे उनको लेके पहुंचते हैं। दो जहाज इनके होते हैं, एलिजाबेथ और वाइपर। इसके साथ ही यहाँ पर अंडमान पहुंचते हैं जो कि कलकत्ता से चले होते हैं। अब यहाँ पर यह सर्वेक्षण अभियान था प्रारंभ में। जब यहाँ पहुंचते हैं तो इसका नाम उन्होंने जो लॉर्ड विलियम कार्नवालिस थे उनके नाम पर इस जगह को इन्होंने पोर्ट कार्नवालिस नाम दिया था। बाद में जब वो यहां से चले गए तो चूंकि ये यहां पर पहुंचे थे तो इनके सम्मान में बाद में ब्लेयर के सम्मान में इस द्वीप का नाम जो है परिवर्तन कर दिया गया और वहीं से इसका नाम पड़ गया पोर्ट ब्लेयर। तो ये इस पोर्ट ब्लेयर के नाम पड़ने की कहानी है। साथ साथ आपको बताएं कि सत्रह सौ नवासी का जो समय था, इस समय इसको यहाँ पर एक दंड कॉलोनी की स्थापना की गई। दंड कॉलोनी का मतलब एक ऐसी जगह होती थी जहां पर आम जनमानस रहते थे, उससे हट के एक जगह ऐसी बनाई जाती थी कि लोगों का समाज से संपर्क न हो, और जब उनको सजा दी जाती है तो ऐसी जगहों पर उनको भेजा जाता था जहां पर उनसे कठिन सश्रम काम कराए जाते थे, जिससे कि उनको उस सजा को और ज्यादा हम कह सकते हैं विभत्स रूप में, जब किसी को कड़ी सजा देनी होती थी तो ऐसी कॉलोनी में ही भेजा जाता था। तो सत्रह सौ नवासी में इस जगह का इस्तेमाल किया गया एक पनिशमेंट कॉलोनी के रूप में, एक दंड कॉलोनी के रूप में। साथ ही ग्रेट अंडमान की जो दक्षिणी पूर्वी खाड़ी में चैथम द्वीप है वहां पर इस कॉलोनी को मेन रूप से तब बनाया गया था। हालांकि वहां पर एक बीमारी फैल गई और उस बीमारी के फैलने के बाद से 1796, सत्रह सौ छियानवे तक अंग्रेजों ने फिर इसे छोड़ भी दिया था। ये तो बात सत्रह सौ नवासी की हुई, लेकिन आप देखेंगे बाद में जब ब्रिटिश इस द्वीप पर अपना नियंत्रण स्थापित किए और अपने समुद्री नेटवर्क में उनको ये लगा कि हम आसपास के द्वीपों पर इस जगह पर अगर काबिज हो जाते हैं तो हम बहुत अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं, तो इसके इंपॉर्टेंस को उन्होंने समझा और यहाँ पर पोर्ट ब्लेयर की भूमिका उभर कर सामने आती है। फिर आप आगे बढ़ेंगे तो 1857 का जब आप देखेंगे जो प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम हुआ, तो अठारह सौ सत्तावन के इस संग्राम में जो विरोध हुआ उसके परिणाम स्वरूप बड़ी संख्या में जो कैदी थे उन कैदियों को जब ये पकड़े ब्रिटिशर्स, उनको दबाना चाहे तो उन उन लोगों को कैद करने के लिए इस जगह को फिर से एक दंड कॉलोनी की तरह से इसको फिर से रीस्टेब्लिश किया गया। जो दंडात्मक कॉलोनी पहले बनाई गई थी 1789 में, उसको फिर से आप देखेंगे अठारह सौ सत्तावन के समय, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का समय था, उस वक्त कैदियों को रखने के लिए फिर से उसको पुनर्निर्मित किया गया, दोबारा रिस्टेब्लिश किया गया। और मार्च अठारह सौ अट्ठावन में यहाँ पर 200 कैदियों का एक पहला बड़ा जत्था पहुंचता है, जिनको कि यहाँ पर कैदी के रूप में रखा गया था। तो याद रखेंगे अठारह सौ सत्तावन से भी इसका कैसे संबंध है। फिर आगे चल के 1906 वो समयावधि है जब यहाँ पर इसको सेलुलर जेल के रूप में तब्दील कर दिया गया। ये वही सेलुलर जेल है जिसके बारे में आप जानते हैं कि यहाँ पर जब भेजा जाता था लोगों को तो इसको सजाए Kala Pani के रूप में भी जाना जाता था। और भारतीय जो हम कह सकते हैं जो प्रथम स्वाधीनता संग्राम से लेकर आगे तक जो भारत का स्वतंत्रता संघर्ष है, इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जिनको कि यहाँ पर सजाए Kala Pani में इस सेलुलर जेल में रखा गया था। इसमें कई नाम आप ले सकते हैं, जैसे वीर सावरकर थे 1911 में यहाँ पर वो भी रहे थे। इसके अलावा योगेश चंद्र चटर्जी हो गए, उपेंद्र नाथ बनर्जी हो गए, बारीन्द्र घोष हो गए, सचिन नाथ सान्याल हो गए। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण नाम महावीर सिंह जी का है जो कि 1933 में यहाँ भूख हड़ताल पे रहते हुए बाद में उनकी मृत्यु भी हो जाती है। तो ये कुछ ऐसे नाम हैं स्वतंत्रता संघर्ष के जो कि सेलुलर जेल में वो लोग सजाए Kala Pani के तौर पे यहाँ पर रहते थे। सजाए Kala Pani इसलिए कहा जाता था कि ये बेहद यहाँ पर कठोर जो है परिस्थितियां थी, उन परिस्थितियों में इन लोगों को रखा जाता था। अब भारतीय दोषी जो इनमें रखे गए थे वो अधिकतर राजनीतिक कैदी थे, ये बात आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर एक एकांत कारावास में रखने के लिए लोगों को भेजा जाता था। तो 1906 में यहाँ पर सेलुलर जेल का भी निर्माण हुआ था, जो बाद में जो कि भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष में कई यहाँ पर लोग आए। अब देखिए ये नाम जो परिवर्तन हुआ है, इसके अलावा कई अन्य नाम भी इससे पहले भी कुछ समय था जब परिवर्तित हुए थे। आप देखेंगे इसमें जैसे कि रॉस द्वीप है, उसका नाम सुभाष चंद्र बोस द्वीप रख दिया गया था। नील द्वीप का नाम भी बदलकर आप देखेंगे शहीद द्वीप रख दिया गया था। ऐसे ही हैवलॉक द्वीप है, उसका नाम भी परिवर्तन करके स्वराज द्वीप रख, रख दिया गया था। उसी क्रम में ये पोर्ट ब्लेयर नाम जो है इसको भी ये माना जा रहा था कि ये भी एक औपनिवेशिक दासता का प्रतीक है, तो इसके नाम को भी बदल के फिलहाल श्री विजयम द्वीप के रूप में परिवर्तित कर दिया गया है। अब सवाल उठता है चोल साम्राज्य से इसका संबंध क्या था? तो और पीछे जब हम चोल साम्राज्य के समय पर लौटते हैं तो आपको दिखाई देगा कि चोल साम्राज्य तो जो था वो काफी शक्तिशाली साम्राज्य था। वो अपने साम्राज्यवादी विस्तार के क्रम में, हालांकि इतिहासकारों में इसमें मतभेद है कि वो साम्राज्यवादी विस्तार के क्रम में गए थे या उनके पड़ोस में जो साम्राज्य था उसने उनके आपसी शासन प्रशासन में कोई हस्तक्षेप किया इस वजह से, लेकिन वजह जो भी रही हो, चोल साम्राज्य के समय में राजेंद्र प्रथम के द्वारा यहाँ पर बगल में पड़ोस में सुमात्रा में एक श्री विजय साम्राज्य हुआ करता था। उस श्री विजय साम्राज्य को अपने अधिकार में लिया और श्री विजय साम्राज्य का तब इस क्षेत्र में जो अंडमान निकोबार का क्षेत्र है वो उनके अधीन आता था, लेकिन चोलों ने उस क्षेत्र को जो श्री विजय साम्राज्य के अंतर्गत आता था अपने अधिकार में लिया और फिर इस जगह की इंपॉर्टेंस को उन्होंने भी समझा, इसके सामरिक महत्व को उन्होंने भी समझा और वहां पर उन्होंने भी, चूंकि चोलों की नौसेना मजबूत थी तो अपनी नौसेना को रखने के लिए अपने साम्राज्य विस्तार के रूप में एक बेस बनाने के लिए इस जगह का इस्तेमाल किया, इस, इसके महत्व को समझा। तो देखिए चोल साम्राज्य जो थे, चोल सम्राट जो थे, रणनीतिक आधार के रूप में हम देखें तो इस जगह का उन्होंने उपयोग किया। जैसा कि आपको बताया मैंने कि श्री विजय साम्राज्य जो सुमात्रा में था और वो दक्षिण पूर्व एशिया में पूरे वो प्रभावी साम्राज्य था। तो ग्यारहवीं शताब्दी की ईस्वी के आसपास आप देखेंगे जो चोल वंश है उसके जो शासक हैं उन्होंने बंदरगाहों पर नौसैनिक हमले शुरू किए और इस हमले के परिणाम स्वरूप जो श्री विजय साम्राज्य है उसका पतन होता है और इसकी पुष्टि ऐतिहासिक अभिलेखों के द्वारा भी होती है। ग्यारहवीं शताब्दी में चोल सम्राट राजेंद्र प्रथम ने उसको अपने अधिकार में लिया और अंडमान द्वीप समूह को रणनीतिक नौसैनिक अड्डे के रूप में उन्होंने इसका इस्तेमाल किया। ये अभिलेखी साक्ष्यों से भी प्रमाणित होता है। अब इसका उपयोग वर्तमान इंडोनेशिया में स्थित श्री विजय साम्राज्य पर हमला करने के लिए भी किया गया था। तो ये फिलहाल ये सुमात्रा में श्री विजय साम्राज्य था जिसके अधिकार में अंडमान निकोबार का वह क्षेत्र था। तो पहले उन्होंने अंडमान निकोबार के इस क्षेत्र को अपने अधिकार में लिया चोलों ने, और फिर उन्होंने श्री विजय साम्राज्य को भी पराजित किया और उसका पतन भी हो गया। तो इसके आ, हम कह सकते हैं सामरिक महत्व कह लीजिए, इसके रणनीतिक महत्व का परिचय चोल साम्राज्य के समय से भी दिखाई देता है। अब हालांकि एक दुर्लभ संघर्ष का प्रतीक है क्योंकि इस क्षेत्र में हमारे संघर्ष नहीं होते थे, लेकिन ये एक दुर्लभ संघर्ष इसलिए बन जाता है। अब विद्वानों का यहाँ पर कुछ अलग अलग मत है। कुछ विद्वान कहते हैं कि श्री विजय द्वारा चोलों के व्यापार में हस्तक्षेप किया जा रहा था इसलिए उन्होंने ऐसा किया। कुछ लोग कहते हैं कि राजेंद्र प्रथम की जो अपने साम्राज्य विस्तार की नीति थी इस वजह से ऐसा किया गया। कुछ अमेरिकी इतिहासकार, जैसे अमेरिकी इतिहासकार जी डब्ल्यू स्पेंसर ने भी इस बात को दोहराया। उन्होंने कहा कि चोल विस्तारवाद का ही एक हिस्सा था जिसके परिणाम स्वरूप उन्होंने इस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। लेकिन सवाल ये महत्वपूर्ण नहीं है कि उन्होंने किस वजह से किया, सवाल ये महत्वपूर्ण है कि इस जगह की इंपॉर्टेंस क्यों थी। इसकी अवस्थिति की वजह से इसकी कंडीशन ऐसी जगह पर यह स्थित था कि आसपास के जो द्वीपीय क्षेत्र थे वहां पर तब भी नियंत्रण रखने के लिए एक महत्वपूर्ण जगह हो सकती थी और आज के समय में भी देखें तो इसका महत्व काफी है। तंजावुर में पाए गए 1050 ईस्वी के एक शिलालेख के अनुसार आप देखेंगे ये बात स्पष्ट होती है कि चोलों ने इस द्वीप को, तब इसका नाम उन्होंने क्या रखा था, तो इसका नाम रखा था मां नक्कावरम भूमि। मां नक्कावरम भूमि का मतलब होता है एक बड़ी भूमि जो कि खुली हुई हो, जो कि पूरी तरह से खुली हो या नंगी भूमि हो। इस प्रकार का संबोधन चोलों ने 1050 ईस्वी के अपने तंजावुर अभिलेख में, शिलालेख में किया है। अब क्या है किसी राज्य का नाम बदले जाने की प्रक्रिया। अब मान लीजिए ये तो स्थिति है किसी एक शहर का नाम बदला गया है, उसकी राजधानी का नाम बदला गया है, लेकिन अगर किसी राज्य का नाम बदलना होता है तो उसके लिए क्या प्रक्रिया होती है, तो एक नजर इस पर भी डालते हैं। तो संवैधानिक प्रावधान क्या है, नाम बदलने का अधिकार किसके पास होता है, तो संसद के पास होता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के अनुसार भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन संसद को यह शक्ति देता है कि किसी राज्य के क्षेत्र, सीमाओं या नाम को बदलने की प्रक्रिया वो निर्धारित कर सकती है। इसके लिए क्या प्रस्ताव, क्या करना होगा, तो एक प्रस्ताव होगा।
राज्य का नाम बदलने की प्रक्रिया में संसद या राज्य विधानसभा दोनों में से किसी के द्वारा यह प्रस्ताव शुरुआत इसकी की जा सकती है, इस प्रस्ताव को लाया जा सकता है। फिर राज्य विधानमंडल एक प्रस्ताव के रूप में केंद्र सरकार को भेज सकता है। अगर राज्य विधानमंडल में यह प्रस्ताव आता है राज्य की तरफ से तो वो उसको आगे भेज सकता है। फिर क्या होगा, संसद में विधेयक ये जो होगा राष्ट्रपति की सिफारिश के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। इसका मतलब यह है कि राष्ट्रपति की सिफारिश इसमें आवश्यक होती है। इसके बाद इस प्रस्ताव को आगे जब भेजा जाएगा तो इसमें परिवर्तनों को प्रभावित होने वाले राज्य के कानून भी होते हैं साथ में विधेयक के, अंडरस्टूड है। और राज्य विधानमंडल निर्धारित समयावधि के भीतर, मतलब राष्ट्रपति एक निश्चित समयावधि जो निर्धारित करता है उस समयावधि के अंदर जो राज्य विधानमंडल होता है उस विधेयक पर अपने विचार विमर्श भी प्रस्तुत कर सकता है। हालांकि ये बाध्यकारी नहीं होते हैं, राज्य के द्वारा जो सुझाव दिए गए हैं उसको आगे जो होता है वो संसद मान भी सकती है, नहीं भी मान सकती है। फिर यदि संसद चाहे तो वो राज्य विधानमंडल की राय को खारिज भी कर सकती है। फिर राज्य विधानसभा के सुझाव प्राप्त होने के बाद समिति समय अवधि समाप्त होने के बाद, मतलब दोनों में से कोई भी चीज हो सकती है, या तो वो टाइम जो दिया गया वो समाप्त हो जाए या राज्य विधानसभा अपना सुझाव दे दे, तो इन दोनों ही कंडीशन के बाद क्या होता है, वो विधेयक संसद में वापस चला जाएगा। इसके बाद संसद में विधेयक पे आगे विचार विमर्श होता है और उसके बाद उस विचार विमर्श के बाद अब संसद में क्या होगा, उस पर एक बहुमत लिया जाएगा जो कि एक साधारण बहुमत होता है। साधारण बहुमत का मतलब कि जितने लोग हैं पचास प्रतिशत से एक ज्यादा अगर बहुमत हो गया तो यह साधारण बहुमत की प्रक्रिया होती है। इस प्रक्रिया के पूरे होने के बाद विधेयक को मंजूरी के लिए राष्ट्रपति के पास भेज दिया जाता है और अगर राष्ट्रपति की मंजूरी मिल जाती है तो फिर वो एक कानून का रूप ले लेता है और इस नाम में परिवर्तन हो जाता है। तो ये किसी राज्य को बदलने के लिए एक प्रक्रिया होती है। तो ये प्रक्रिया थी। अंत में हमारी परिपाटी अभ्यास प्रश्न की होती है। तो आज आपसे हम इस प्रश्न की उम्मीद करते हैं कि कमेंट बॉक्स में आपका सही जवाब जरूर आएगा। प्रश्न आपके सामने है, पूर्व नाम नील द्वीप का नया नाम क्या रखा गया है? विकल्प आपके सामने है, नेताजी द्वीप, शहीद द्वीप, स्वराज द्वीप, वीर सावरकर द्वीप। उम्मीद है आप सही और सटीक जवाब जरूर देंगे। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।